पहले आप वीडियो देख लीजिए फिर उसके बाद इनके बारे में हम बात करें अब अब जिसको देखो उसको अच्पे जा रहे हैं अब जिसको नहीं पता लेकिन मैं जारा मेरे पासपोर्ट है ना घलत बात थोड़ी करूँ आपको इसमें मेरी फूड देख सकते हैं मैं खूद है इसमें तो पाइंदल चल लेंगे हां जहेंगे 8000 किलोमेटर जहेंगे नहीं जा सकते हैं आपको नहीं को रोक के पुछिने वाले हरा हमारे गाव में से कोई अदमी जा रहा अखेला तो हमको पुछना पड़ीगा ना कोने अंजान अदमी किदर जा रहा करके ठीक है पूछ लेने आपने ठीक है और लेकिन एक बात यह भी बताओ कि अब पैंदल जारे जिसको देखाँ पैंदल जा रहे मजा पना लिया क्या तो नहीं तो जा सकता ना और आप लोग आप लोग मेरी बात रहो आद रखो आप लोग हचका मजाक मत बनां ये तो खयर मा पहला पार्ट भी अपलोड कि आप लोग पहला पार्ट भी देखिए मैं डिस्रिप्शन उसकी लिंक दे दूँगा और दूसरी बात यह भाई ने जो मुझे रुका कर सवाल पूछे आपकी जिम्मेदारी है आपके यही मकसद होना चाहिए कि आप भी रुकाओ ऐसी किसी अं दूसरी बात कोई भी अंजान अद्मी उठा चल रहा मैं का जा रहा तो बहले हचकु जाना हचका मजाग बना रहे इंसान अपनी नीन को छोड़कर फजर की नमाज को नहीं जा सकता तो कसम खुदा की पैदल हचकु कैसे जा सकता श्याप भाई की बात नहीं कर रहा है आप की बात कर रहा है और मेरी बात कर रहा है पैदल हचकु मैं जा रहा है ना मजाग मैंने बनाया आप ने बनाया हम मिलकर मजाग बना रहे तो मैं मेरी और आपकी हम सब की बात कर रहा है कोई मजाख नहीं चड़ रहे आप अपनी दुकान छोड़के जहर की नमाज को नहीं ज भचा बनान आप और में मिलकर अगर हचका मजाख बनेंगे तो इसका कुछ फाइदा नहीं होगा, भले नुकसान पहुंचीगा। हम अपनी फर्जों को पुरा करूँ, अपनी फर्ज नमाज को पुरा करूँ, नमाज फर्ज है। सही मीरी बात बताओ और हाँ मेरी बात याद से बताना और मैं आपको सबसे आखरी में ऐसी बात बताओँगा कि आपके ड्रॉंक टे खड़ो जएगा और उच्छाप भाई को वापेस लानी वाली बात रहेंगा वागा बॉडर से पहले, ये बात याद रखे, आप अपनी नीन को आखरी में बताओं, आप अपनी नीन को पुर्बान करके फजर की नमाज नहीं पढ़ सकते, जहुर नहीं पढ़ सकते, नवाफिल तो छोड़ी दो, इश्राक, चांच, तवाबिन, ये सारी नमाजे तो ठी है, नवाफिल, आप फर्ज नहीं मुकंबल कर सकते, तो बाकी का क्या है, हज के लिए जा रहे, हज करना फर्ज ही है, मालूपी, फजर की नमाज पढ़ना फर्ज नहीं, अलागे नभी ने तहाजुद इसलिए कंट्यूनिव नहीं पढ़े, कि मेरी उम्मत पर फर्ज नहीं लागे नभी ने तहाजुद भी नहीं चाहिए, एक दो बार, इसलिए कि उम्मत पर फर्ज नहीं, और जो फर्ज है, उम्मत वो छोड़कर किसी और फर्ज के वास्ते करें, जिसके बारे में लागे नभी ने खर्माया, कि जिसके पास इस्तिदाद ही है, वो हज की लिए थ इसके गुनेगार मैं और आप रहेंगे, हम लोग रहेंगे, हम पब्लिक बन के जमा हो जारें, जिसकी वज़ा से शाली स्विश्वर्स आ जारीं, और उसकी वज़ा से उनको जाना रुख सकता, उनका जाना रुख सकता है, इसलिए मैं आपको बताना चाहूँआ, कि आप आपकी वज़ा से वो बन्दा रुख जाए, मेरा तडप कर बोला, यही बोला है कि आपके वज़ा से तकलिफ तीसरे खुणा, आप अगर तकलिफ देंगे हैं, तो आपकी तकलिफ देख कर तीसरे तकलिफ में आई, उसने नियक करा, बहलाल उसने एक बास बोले हिंदी नह ने दूब कहें थाए, आप दूआ करो ना, तमाशा क्यों बना रहे? तमाशा बनानी के आदत उनकी है, जो तमाशा करते, हम लोग तो आल्ला के नभी के क्यों अमत ही है, हम लोग ऐसा करी है, इसलिए जो जा रहा उसको जाने दो, और बेरहाल मैं दूआ करता हूं कि अल्ला कि तुन बंदे को सही सलामत भाश के लिए कुबूल टेजाeking और उसके राष्टच को आसान फरमाएं और से सारे टकलीफ हो से म Muchas रख से पेरों में तकलीफ है जो भी है अँबहिए इस्कों प्रहूं स्विफाय कामिल हैं अ उसल करने वह और हम लोग उसके बारे में दो पॉब्लिक जमाना करें क्यों कि इसकी वज़ा यह हो सकती कि उनको वापीस भी बुलाएगा मेरी बात को खलत नहीं मैं जो सही है वह आपको बता रहा और फर्स पार्ड मैं डिस्क्शन में देदूं आप उसको भी देखो और जितना हो सके मेरी इस वीडियो को आप जरूर ब कि दायतू